Hello and welcome everyone. And आज हम स्टडी करने वाले हैं the sermon at benares. ये ब्यूटीफुल सा चैप्टर है आपका फर्स्ट फ्लाइट का। एंड जैसे आप देखें ये तो आपका एक आर्टिकल है, यहाँ पे आथर ने यूज़ किया है because ये एक पर्टिकुलर sermon की बात कर रहा है जिसका काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंस है, जो इस sermon को खास बनाता है। एंड benares जैसा कि सिटी का नाम है, वाराणसी सुना होगा आपने, एक काफ़ी ये न्यूज़ में रहता है, बहुत ही पॉपुलर सिटी है। एंड sermon की जहाँ पे बात करते हैं, sermon बेसिकली हम कहते हैं तकरीर को या लेक्चर, बट ऐसा लेक्चर जो डिलीवर किया जाता है जिसका कंटेंट रिलीजियस हो। रिलीजियस जो लेक्चर्स होते हैं, तकरीरें होती है, हम उनको sermon कहते हैं। जनरली प्रीस्ट्स हो या चर्च के अंदर फादर्स हो या इस्लामिक कम्युनिटी के अंदर मौलवीज हो, तो जो वो लेक्चर डिलीवर करते हैं हम उसको sermon करके रेफर करते हैं। चलिए चैप्टर को पढ़ते हैं लाइन बाय लाइन। एंड पहला पैराग्राफ है आपका गौतम बुद्ध, एंड यहाँ पे इसकी birth date and then death date लिख रखी है, इस टाइम पीरियड के बीच में रहे हैं। Began life as a prince named Siddharth Gautam in northern India. पहली लाइन हमें इस पैराग्राफ की बताती है कि गौतम बुद्ध जो था, एक तो उसकी जो है बर्थ कब हुई और डेथ कब हुई। एंड दूसरी चीज़ यहाँ पे हमें बताती है ये कि गौतम बुद्धा का बर्थ कहाँ पे हुआ है। इसका बर्थ हुआ है नॉर्दर्न इंडिया में। जब आपने इंडिया का ऐसे मैप देखा होगा, कुछ ऐसे करके इंडिया हमारे का मैप होता है। एंड यहाँ से अगर हम इसको बीच में से डिवाइड करें तो ऊपर वाला जो साइड है इसको हम नॉर्दर्न इंडिया करके रेफर करते हैं और जो नीचे वाला जे वाला होता है इसको हम साउदर्न इंडिया करके रेफर करते हैं। तो ऊपर इस वाले सेक्टर में इसकी पैदाइश हुई है, बर्थ हुई है। बट जब गौतम ये जो है सिद्धार्थ, इसकी बर्थ हुई है एक रॉयल फैमिली के अंदर, इसके पेरेंट्स जो थे वो किंग थे, ठीक है। तो उस फैमिली के अंदर हुई है। जब किंग का कोई बेटा पैदा होता है तो हम उसको प्रिंस करके रेफर करते हैं। तो एक रॉयल फैमिली के अंदर बर्थ लिया है सिद्धार्थ ने। एंड अर्लियर पहले इसका नाम सिद्धार्थ गौतम रखा गया था। एट ट्वेल्व जब सिद्धार्थ की बारह साल की उम्र हो जाती है, he was sent away for schooling in the Hindu sacred scriptures, ठीक है। जब बारह साल की उम्र का हो जाता है सिद्धार्थ तो देन इसको हिंदू सेक्रेड स्क्रिप्चर्स पढ़ने के लिए जो है इस स्कूल में जो है रिलीजियस स्कूल के अंदर भेजा जाता है। And four years later he returned home to marry a princess. और चार साल के बाद अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद वहाँ से वापस आ जाता है। और जब वापस आता है तो इसकी शादी जिस लड़की से होती है वो भी रॉयल घराने से ताल्लुक़ रखती है, तो वो एक शहजादी होती है जिससे इसकी शादी हो जाती है प्रिंसेस से। They had a son and इनकी मैरिज अच्छी चलती है और इनका एक बच्चा होता है। And lived for ten years as befitted royalty. And then after that ये जो है दस साल तक ये इकट्ठे रहते थे। एंड यहाँ पे ये एज रॉयल्टी, मतलब जिस तरह से पहले जो है नवाबी स्टाइल से या रॉयल स्टाइल से रहते थे, वैसे ही ये जो है अगले दस साल शादी के बाद भी वैसे ही गुजर करता है। बट उसके बाद क्या होता है, एक एक टर्निंग पॉइंट आता है इसकी लाइफ में, तो वो आगे मेंशन कर रखा है आथर ने। At about the age of 25, जब सिद्धार्थ की 25 साल की उम्र हो जाती है, the prince heretofore shielded from the sufferings of the world. अब तक जो है, अब तक सिद्धार्थ अनअवेयर था वर्ल्ड की सफरिंग से, बाहर क्या चल रहा है उसका इसको पता नहीं था, शील्डेड था उससे। बाहर की जो सफरिंग्स हैं, शील्ड का क्या मतलब होता है, शील्ड होता है जिस तरह से विंड शील्ड होती है या फिर प्रोटेक्शन शील्ड्स होती हैं, तो शील्ड्स हम बोलते हैं इस तरह से। फॉर एग्जांपल एक प्रोटेक्शन लेयर है, एक दीवार है, तो इसको भी हम शील्ड बोलेंगे, एंड आप इसके पीछे हैं, ठीक है ना, कोई बैरियर है आपके सामने इस साइड से, इस चीज़ के बारे में आप नहीं जानते कि जहाँ पे क्या है, क्योंकि बीच में एक बैरियर है। सिमिलरली सिद्धार्थ जो है, पहले जो गरीब लोग हैं उनकी क्या सफरिंग्स है, वो कैसे सर्वाइव करते हैं, उनकी लाइफ के बारे में सिद्धार्थ अनअवेयर था एट द एज ऑफ 25। 25 साल तक इसको नहीं पता था बाहर की दुनिया क्या होती है, क्योंकि रॉयल घरानों में क्या होता है कि इनके आगे बहुत से नौकर चाकर होते हैं जो इनके लिए काम करते हैं। कभी इन्होंने बीमारी नहीं देखी होती, कभी कोई दुख नहीं दिखा होता, कभी कोई प्रॉब्लम देखी नहीं होती। तो सेम थिंग यहाँ पे जो है हाईलाइट कर रहा है आथर कि ये अनअवेयर था कि वर्ल्ड में क्या चल रहा है। बट क्या होता है एक इंपॉर्टेंट इंसिडेंस यहाँ पे, while out hunting chanced upon a sick man. लेकिन एक बार क्या होता है, जब इसकी उम्र 25 साल की थी तो उस बार उस एक दिन ये शिकार पे जाता है, एंड हंटिंग पे जब जाता है, शिकार करने जाता है, तो उस वक्त जो है इसको मौका मिलता है, ये रास्ते में देखता है एक सिक मैन, एक बीमार आदमी, सिक का मतलब है बीमार आदमी, एक बीमार आदमी इसको मिलता है। Then a aged man, then एक बूढ़ा आदमी जो है, एक बूढ़े आदमी इसको मिलता है इसको। Then a funeral procession, funeral होता है जनाजा, जब कोई पर्सन डेड हो जाता है तो देन उसको अपने रिलीजन के अकॉर्डिंग जो है उसकी जो फाइनल प्रोसेशंस होती है, जिस तरह कुछ क्रीमेट करते हैं या कुछ बरी करते हैं, राइट, बट उसके लिए भी जो है पहले प्रोसेशंस होती है अकॉर्डिंगली। और जब किसी की डेथ होती है तो बहुत से लोग जो है वहाँ पे आते हैं उसको तज़ियत करने के लिए भी। तो ये वाली प्रोसेशन जो है, किसी कोई पर्सन डेड हुआ था, किसी की डेड बॉडी की प्रोसेशन भी यहाँ पे सिद्धार्थ ने देखी इस हंट पे। And finally a monk begging for alms, alms, ठीक है, अलम्स होता है भीख। एंड फाइनली देखता है सिद्धार्थ एक पर्सन को जो भीख मांग रहा होता है। तो चार लोगों को देखता है ये, एक सिख आदमी को देखता है, दूसरा एक बूढ़े आदमी को देखता है, एक डेड बॉडी की प्रोसेशन देखता है और एक भीख मांगते मॉन्क को देखता है, फकीर को देखता है, ठीक है। These sights so moved him ये वाली जो चीज़ें थी, ये चीज़ें जो उसने देखी, तो इसकी वजह से वो इतना भा गया, इतना मतलब कि वो दिल से उसको हो गया अंदर से कुछ, that he at once went out into the world to seek enlightenment, कि अब उसने डिसाइड कर लिया कि वो जो है इनलाइटमेंट सीक करेगा concerning the sorrows he had witness. ये जो गम उसने देखे हैं, ये जो दुख देखे लोगों के, तो इसके लिए जो है एनलाइटनमेंट वो देखेगा। एनलाइटनमेंट क्या होता है? एनलाइटनमेंट होता है मतलब कि कोई ऐसी नॉलेज, कोई रियलिटी जो आप पता लगाएगा जे कि इसके पीछे का क्या राज था, लोग सफ़र क्यों कर रहे हैं, लोग बूढ़े क्यों हो रहे हैं, लोग मर क्यों रहे हैं, लोग बीमार क्यों हैं, ठीक है, या कुछ लोग गरीब क्यों हैं जो भीख मांग रहे हैं। ये लोगों के दुख है, वर्ल्ड के सारोज हैं, लोगों के गम हैं, ये दुख हैं। तो इसके पीछे का राज क्या है, हकीकत क्या है, इनके पीछे ये सब कैसे चल रहा है, तो दैट्स एनलाइटमेंट, ठीक है ना। तो एनलाइटनमेंट जो है ये उसको सीख करने के लिए उस तलाश में निकल जाता है कि इन सब प्रॉब्लम्स की वजह क्या है और इनका सॉल्यूशन क्या होगा। He wandered for seven years and finally sat down under a peepal tree. ये वेंडर करता है। वेंडर का मतलब है जब आप निकलते हैं, घूमते हैं बिना किसी पर्पस के। फॉर एग्जांपल जब आप टहलने के लिए शाम को निकल जाते हैं या खेलने के लिए निकल जाते हैं तो यू आर नॉट श्योर कि आपको किस ग्राउंड में जाना है, कहाँ पे जाना है, किस डेस्टिनेशन पे जाना है। जस्ट आपको जहाँ पे मज़ा आ रहा है आप वहाँ उस साइड में जा रहे हो, तो दैट इज वेंडरिंग। जिस तरह से बादल आसमान में होते हैं वो किसी भी डायरेक्शन में जो है मूव करते हैं। तो यहाँ पे जो है ये वेंडर करता है फॉर सेवन ईयर्स। ये मज़े के लिए वेंडर नहीं करता बल्कि एनलाइटनमेंट के लिए वेंडर करता है, ठीक है, ये जानने के लिए कि इन सफरिंग्स का काज क्या है और इनका सोल्यूशंस क्या होगा। And finally sat down under a peepal tree. And जब सात साल के बाद इसको कोई जो है किसी कंक्लूजन पे नहीं पहुंचता तो अल्टीमेटली एक पीपल का दरख्त होता है, उसके नीचे सिद्धार्थ बैठ जाता है। Where he vowed to stay until enlightenment came. And वहां पे जो है उसने कसम खाई कि वो वहीं पे रहेगा, उसी पेड़ के नीचे बैठा रहेगा जब तक कि उसको इन सभी चीजों का राज पता नहीं चल जाता, जब तक कि एनलाइटनमेंट नहीं हो जाती। एनलाइटेंड आफ्टर सेवन डेज, सात दिन तक, सात दिनों तक उसी पेड़ के नीचे, बोधि ट्री के नीचे ये बैठा रहता है। एंड सात दिन के बाद जो है ये एनलाइटेड होता है, इसको पता चलता है दुनिया की सफरिंग्स के रीजंस, राज, राज, पूरी नॉलेज इसको आती है। He named the tree the Bodhi tree. अब जिस पेड़ के नीचे ये बैठा हुआ था इस, इसका नाम वो जो है रख देता है बोधि ट्री। क्यों? क्योंकि ट्री ऑफ विजडम, ठीक है ना, धनाई का पेड़, ठीक है, विजडम होता है धनाई या अक्लमंदी। And began to teach and to share his new understandings. Then इसको एक तो जहाँ पे एनलाइटनमेंट होती है इसको पता चलता है कि ये सफरिंग्स की वजह क्या है, क्यों होती है, इनका क्या सोल्यूशंस है, ठीक है, इस पेड़ के नीचे इसको पता चलता है। देन दूसरी चीज़ ये क्या करता है, इस पेड़ का नाम चेंज कर देता है। देन थर्ड चीज़ क्या करता है, थर्ड चीज़ ये ये कर रहा है जहाँ पे कि अब इसने ये चीज़ डिसाइड कर ली है कि जो एनलाइटनमेंट एनलाइटनमेंट इसको मिली है, जो चीज़ें इसको पता चली है, जो इसकी अंडरस्टैंडिंग है, ये वाली ये जो है ये पढ़ाएगा, दूसरे लोगों तक ये पहुंचाएगा and to share his new understandings. और ये नई किस्म की, ये जो नई अंडरस्टैंडिंग, नई समझ इसको आई है सिद्धार्थ को, ये वाली अंडरस्टैंडिंग ये लोगों के साथ शेयर करेगा। At that point at that point he became known as the Buddha. तो उस वक्त से जब उसने यह डिसीजन ले लिया एंड देन उस टाइम से इसको बुद्धा करके पुकारा जाने लगा, तब इसका नाम पड़ा बुद्धा। क्यों बुद्धा? बुद्धा का मतलब होता है अवेकन्ड, अवेकन्ड का मतलब होता है जागा हुआ। जिस तरह से स्लीप होता है सोया हुआ, बट अवेकन्ड होता है जागा हुआ। जागा हुआ आर द एनलाइटेंड. एनलाइटेंड क्या होता है कि जिसको पता हो कि इसके क्या वजह है, सफरिंग्स क्यों हैं, इनका सॉल्यूशंस क्या है, ठीक है। The Buddha preached his first sermon at the city of Banaras. Buddha जो है अपना, जब इसने डिसाइड कर लिया कि ये लोगों के साथ अपनी अंडरस्टैंडिंग शेयर करेगा, लोगों को टीच करेगा नई अंडरस्टैंडिंग्स के बारे में, देन पहली बार जो इसका सबसे पहला इसने अपना जो लेक्चर डिलीवर किया, अपनी पहली तकरीर की, जो पहला सरमन इसने डिलीवर किया वो कहाँ पे किया? At the city of Benares, Banaras की सिटी में, वाराणसी में इसने पहला अपना सरमन डिलीवर किया है। अब आगे लिख रहा है कामा करके इसी को, most holy of the dipping places on the river Ganges. And यहाँ पे जो है बनारस का ही सिग्निफिकेंस बता रहा है कि बनारस जो है बहुत ही होली सिटी है, मुतबर्रिक सिटी मानी जाती है, क्योंकि यहाँ पे बहुत से लोग जो है रिवर गंगा जो है इसके अंदर बहुत सी डिपिंग प्लेसेस आपको मिलेंगी। डिपिंग प्लेसेस मतलब जहाँ पे लोग डुबकी लगाते हैं, ठीक है, वो वाली जगह के जहाँ पे आपको ये गंगा रिवर पे मिलेंगी। तो इसलिए ये जो है मोस्ट होली प्लेस है जहाँ पे इसने पहली बार अपना सरमन डिलीवर किया। That sermon has been preserved and is given here. वो वाला सरमन, वो वाला सरमन जो सिद्धार्थ ने पहली बार वाराणसी के अंदर डिलीवर किया है, उस वाले सरमन को प्रिजर्व करके रखा गया है। मतलब वैसे जो इसने कही बातें, वो बातें किसी ने लिखी होंगी या लोगों को याद होंगी एंड then later on लिखी गई होंगी, तो वो लिखी गई उसकी बातें जो इसने सरमन डिलीवर किया गया था, एंड वही जो है यहाँ पे दिया हुआ है आपके चैप्टर के अंदर, उसी के रिगार्डिंग कंटेक्स्ट है एंड उसी में से कुछ बातें यहाँ पे मेंशन्ड होंगी। It reflects the Buddha's wisdom about one inscrutable kind of suffering. And ये वाला जो सरमन है, ये वाली जो अंडरस्टैंडिंग है, ये रिफ्लेक्ट करता है, ये हमें दिखाता है कि बुद्धा की जो बुद्धा है उसकी क्या अंडरस्टैंडिंग थी रिगार्डिंग ये जो सफरिंग्स हैं वर्ल्ड पे इतनी ज़्यादा, ठीक है ना। तो इनकी क्या वजह है और इनके क्या सोल्यूशंस हैं एंड लोगों को दिन कैसे जो है इनके साथ डील करना चाहिए, सल्वेशन कैसे लोग अचीव करेंगे, तो ये वाली जो चीज़ें होंगी हम इस चैप्टर के अंदर देखेंगे। तो ये हमारा पहला पैराग्राफ हो गया जिसके अंदर हमने देखा गौतम, गौतम बुद्ध जो है ये फाइव थर्टी सिक्स सेंचुरी में से लेकर जो है फाइव एटी थ्री बीसी तक जो है इसकी डेट रहती है। एंड ये एक रॉयल घराने के अंदर पैदा होता है एज प्रिंस। देन जब इसकी बारह साल की उम्र होती है तो ये जो है हिंदू सेक्रेड स्क्रिप्चर्स को पढ़ने जाता है। देन चार साल के बाद वहाँ से लौटता है तो इसकी एक रॉयल घराने में शादी हो जाती है। देन इन इसका एक बेटा भी होता है जिसका नाम जो रॉयल राहुल रखते हैं, ठीक है, हालांकि जहाँ पे मेंशन्ड नहीं है, ठीक है ना। आ, तो एक बच्चा भी होता है इनका, बट जब ये ट्वेंटी फाइव ईयर्स का होता है देन एक बार ये हंटिंग पे जाता है, वहाँ पे इसको चार चीज़ें, ये वाली चार चीज़ें इसको ऑब्जर्व करता है एंड देन जो है ये डिसाइड करता है कि इसके पीछे कि ये एनलाइटनमेंट ढूंढेगा, राज ढूंढेगा एंड देन इसके सॉल्यूशंस को फाइंड आउट करेगा। एंड आफ्टर सेवन ईयर्स गुजरने के बाद ये एक बोधि ट्री के नीचे बैठता है, एक पीपल के पेड़ के नीचे, एंड वहाँ पे इसको अंडरस्टैंडिंग्स आती है एंड वही अंडरस्टैंडिंग जो है ये डिसाइड करता है कि लोगों तक ये पहुंचाएगा एंड पहली बार अपना सरमन ये डिलीवर करता है बनारस के अंदर, जो हमारे चैप्टर के में, इस चैप्टर में आगे हमें देखने को मिलेगा। तो चलिए आगे चलते हैं। Kisa Gotami had an only son. ये वाला जो है यहाँ पे, ये वाली जो चीज़ यहाँ पे मेंशन कर रखी है ये आथर ने मेंशन कर रखी है, ऐसा नहीं कि ये लेक्चर है किसका, बुद्धा का लेक्चर नहीं है। ये जिसने स्टोरी लिखी है, जिस जिसने पहला पैराग्राफ लिखा उसी ने वही जो है हमें दूसरा ये वाले पैराग्राफ जो है उसी के साथ वो कनेक्ट करके हमें सिद्धार्थ के बारे में समझा समझाने की कोशिश करेगा आथर एंड उसकी अंडरस्टैंडिंग के बारे में हमें समझा रहा है। क्या लिख रहा है? Kisa Gotami had an only son. Kisa Gotami कोई औरत है एंड कहता है आथर कि उसका एक ही बेटा था, उसको एक बेटा हुआ एंड ही डाइड। अनफॉर्चुनेटली क्या होता है कि उसका एक बेटा जो था जो उसको हुआ किसा गोतामी को, और उसकी मौत हो गई। इन हर ग्रीफ, जब उसके बच्चे की मौत होगी तो किसा गोतामी काफी दुखी थी। वो अपने दुख में क्या कर रही थी, she carried the dead child to all her neighbour neighbours. इसका जो बच्चा मर गया था किसा गोतामी का, इसने इसी मरे हुए बच्चे की डेड बॉडी उठाई और अपने नेबर्स, अपने जो पड़ोसी थे, ठीक है, उनके यहाँ जाने लगी, आस्किंग देम फॉर मेडिसिन। क्यों गई नेबर्स के पास, अपने पड़ोसियों के पास क्यों जाती थी, हर एक के पास क्यों भटकती थी अपने मरे हुए बच्चे को लेकर? उनसे मेडिसिन मांगती थी, उनसे मेडिसिन मांगती थी। एंड पीपल सैड, और लोग कहते थे, she has lost her senses, कि ये जो औरत है ये अपना दिमागी तवाज़ुन खो चुकी है, मतलब कि मेंटल हो चुकी है। द बॉय इज डेड, ये बच्चा मरा हुआ है। तो आपने मरे हुए बच्चे को लेके जाती थी पड़ोसियों के पास और लोगों से कहती थी कि कोई मेडिसिन दो, ये बात करे, ये उठ के चले, खड़ा हो, एंड लोग जो है इसको तब पागल समझते थे इस औरत को। एट लेंथ, एट लेंथ का मतलब है जब काफी टाइम गुजर गया, कुछ अरसा के बाद। Kisa Gotami met a man who replied to her request. Kisa Gotami मिलती है एक आदमी से जिसने फाइनली इसकी रिक्वेस्ट को, किसा गोतामी की रिक्वेस्ट को रिप्लाई किया, जवाब दिया इसका। किसा गोतामी की क्या रिक्वेस्ट थी कि उसको मेडिसिन दे ताकि इसका बच्चा ठीक हो जाए। I can not cure thee medicine for thy child. ये जो थाई वर्ड लिखा है, थी वर्ड लिखा है, बेसिकली ये वाले वर्ड्स हमें शेक्सपियर की इंग्लिश के अंदर देखने को मिलते हैं। थाई वर्ड का मतलब होता है यू, यू आर, ठीक है ना, एंड थी जो है जहां पे टी एच ई द, इसके बदले इसने यूज किया है। तो I can not give thee medicine for thy child, मैं तुम्हारे बच्चे के लिए जो है जहां पे मेडिसिन नहीं दे सकता। देखिए जब इस तरह से कोट होता है मतलब एग्जैक्ट यही वर्ड बोले हैं इस आदमी ने किस्सा गोतामी को, एंड आथर ने यहीं वैसे के वैसे ही वर्ड यहाँ पे कोट कर दिए हैं, इसमें चेंज कुछ नहीं किया। एंड इस चीज़ को हम जब आप इंग्लिश पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है इसको हम डायरेक्ट स्पीच करके रेफर करते हैं। जिस तरह से ये वाला ऊपर आप देखेंगे, ये वाला भी डायरेक्ट स्पीच है। कोट्स के अंदर जो है जो चीज़ यहाँ पे किसी पर्सन ने कही है उसी के शब्द उठा के यहाँ पे लिख देने को हम डायरेक्ट स्पीच कहते हैं या डायरेक्ट नरेशन कहते हैं। तो डायरेक्ट नरेट किया है जहाँ पे आथर ने हमें बता रहा है कि उस आदमी ने किस्सा गोतामी को क्या बताया कि मैं जो है तुम्हारे बच्चे को मेडिसिन तो नहीं दे सकता इसको मेडिसिन, ठीक है ना, but I know a physician who can, लेकिन मैं एक फिजिशियन को जानता हूं जो इसको दे सकता है, जो इसका इलाज करेगा तेरे बच्चे का। फिजिशियन क्या होता है? फिजिशियन होता है एक फिजिशियन डॉक्टर होता है, ठीक है ना, या पुराने ज़माने में हकीम वगैरह को भी कहते होंगे। एंड जो आपका जो है आजकल हम फिजिशियन जो है डॉक्टर को कहते हैं, फिजिशियन उस डॉक्टर को कहते हैं जो आपका मतलब जो है चेक करता है, मतलब आपके डिफरेंट जो इश्यूज होते हैं, जिस तरह से आ, आ, वो आपकी पल्स रेट्स भी चेक कर लेगा, ब्लड वगैरह एंड दूसरी चीज़ें, मतलब ओवरऑल वो चेक करता है आपको, ठीक है। एंड द गर्ल सैड, और ये जो लड़की है ये कहती है, कौन लड़की? लड़की जहाँ पे वर्ड यूज किया है किस्सा गोतामी, ठीक है ना, किस्सा गोतामी ये जो लड़की है ये कहती है pray tell me sir who is it, कि मेहरबानी करके मुझे बताइए ये कौन है जो मेरे बेचे, बेटे का इलाज कर सकता है। एंड द मैन रिप्लाइड, और ये आदमी इसको जवाब देता है, go to Shakya Muni the Buddha, कि तू शाक्या मुनि बुद्धा के पास जा, कि बुद्धा एक पर्सन है जो तेरे बेटे का इलाज करेगा। Kisa Gotami repaired to the Buddha and cried. Kisa Gotami finally पहुंच जाती है बुद्धा के पास एंड वहां पे जाकर चिल्लाती है, Lord and master give me the medicine that will cure my boy, कि लॉर्ड एंड मास्टर मुझे मेडिसिन दो जो मेरे बच्चे का इलाज करे, मेरा बच्चा जिसकी वजह से ठीक हो जाए, ऐसी दुआ मुझे दो। द बुद्धा आंसर्ड, बुद्धा जवाब देता है, I want a handful of mustard seed. Mustard होता है सरसों एंड सीड होता है बीज, सरसों का बीज होता है छोटा छोटा। एंड यहाँ पे बुद्धा जो है इस औरत को कहता है कि मुझे जो है एक मुट्ठी चाहिए, एक हैंडफुल चाहिए, एक फिस्ट चाहिए मुझे सरसों के बीज का, वो आप लाइए, ठीक है। And when the girl in her joy promise to procure it, and तब जब ये चीज़ सुनती है लड़की, ये किस्सा गोतामी सुनती है, तो ये खुश हो जाती है एंड खुशी में ये प्रॉमिस करती है कि ये इसको लाएगी। मतलब कि अगर सरसों के बीज की मुट्ठी से इसका बच्चा जो है फिर से जिंदा हो जाएगा तो that would be great. And यहाँ पे जो है इतना ये घूमी अपने पड़ोसियों के पास की, हर एक के पास गई, अब तक कोई सोल्यूशन नहीं था। And now the finally thing is what, इसको एक मुट्ठी लानी है सरसों के बीज की एंड वो बुद्धा को देनी है एंड बुद्धा जो है उसका मेडिसिन इसको देगा तो इसका बच्चा ठीक हो जाएगा। तो ये खुश हो जाती है इतने में। बट क्या होता है, द बुद्धा एडेड, लेकिन अभी जो है बुद्धा क्या कहता है, आगे कुछ और कहता है। क्या कहता है, the mustard seed must be taken from a house, लेकिन जो सरसों का बीज होगा वो तुम्हें ऐसे घर से लाना है, ऐसे घर से लाना है where no one has lost a child, जिस घर के अंदर जो है जहां पे किसी बच्चे की कभी मौत ना हुई हो या किसी हस्बैंड की कभी मौत ना हुई हो, हस्बैंड होता है घर वाला, या किसी पेरेंट की कभी मौत ना हुई हो या किसी दोस्त की कभी मौत ना हुई हो। मतलब ऐसे घर से सरसों का बीज लाना है किस्सा गोतामी को अपने बेटे को ठीक, जिसको जो देना है बुद्धा को, जिससे इसका बेटा ठीक होगा, जिस घर में, जिस घर में किसी भी पर्सन की कभी डेथ ना हुई हो, राइट। तो ये वाला जो है इन पैराग्राफ्स के अंदर हमने देखा कि किस्सा गोतामी का इंसिडेंस आ गया। पहले पैराग्राफ में हमें आथर जो है गौतम बुद्धा के बारे में बताता है कि किस तरह से उसकी कितनी एज थी, कहाँ पे पैदा हुआ, दिन वो कैसे मूव कर गया, कैसे उसने जो है एनलाइटनमेंट की तरफ उसने मूव किया। दूसरे पैराग्राफ में जो है जहाँ पे नेक्स्ट जो चीज़ उठाई है आथर ने, वो हमें किस्सा गोतामी एक औरत है, उसका बच्चा मर गया था एंड वो अपने बच्चे को जिंदा करवाने के लिए उसके लिए दवाई ढूंढ रही थी, जगह जगह पे भटक रही थी। फाइनली उसको एक बंदा जो है वो बोलता है कि वो बुद्धा के पास जाए एंड जब बुद्धा के पास जाती है वो तो बुद्धा उसको बोलता है कि सरसों के बीज की एक मुट्ठी लाए, बट उस घर से लाए जिस घर में कोई मौत ना हुई हो। तो चलिए आगे चलते हैं। Poor Kisa Gotami now went from house to house. ये जो किस्सा गोतामी है अब घर बघर गई, घर घर गई ये, and the people pitied her and said, और लोग इसके साथ दुख साझा करते थे, मतलब इसके दुख में शरीक होते थे और कहते थे here is mustard seed take it, यहाँ पे है ये मस्टर्ड का सरसों का सीड जो है, बीज जो है ये है, ले जाओ। बट व्हेन शी आस्क्ड, लेकिन चूंकि बुद्धा ने इस पे कंडीशन रखी थी इसलिए किस्सा गोतामी जब जो है, बट व्हेन शी आस्क्ड, लेकिन जब किस्सा गोतामी जो है फिर फर्दर इनसे पूछती है, क्या पूछती है, did a son or daughter, क्या तुम्हारा कोई बेटा या बेटी, ए फादर तुम्हारा बाप, और मदर या तुम्हारी माँ, डाई इन योर फैमिली, क्या इनमें से कभी किसी तुम्हारे फैमिली के किसी शख्स की मदर हो, फादर हो, डॉटर हो, सन हो, इनमें से कभी किसी की मौत हुई है? तो लोग क्या जवाब देते, दे आंसर्ड हर, लोग जवाब देते उसको, किसको? किस्सा गोतामी को। Alas the living are few but the dead are many. दुख की बात यह है कि जिंदा हम कम हैं, कम हैं, लेकिन मरे हुए ज्यादा हैं, मरे हुए ज्यादा हैं। Do not remind us of our deepest grief. Deepest होता है बहुत गहरा सदमा, गहरा सदमा जो है हमें वो याद मत करवाओ, वो रिमाइंड मत करवाओ ये पूछ कर कि हमारी फैमिली में हमारे बेटे, बेटे बेटी, माँ बाप या किसी की डेथ हुई है, ठीक है। And there was no house but some beloved one had died in it. And there was no house, और पूरा इसने छांट मारा, घर घर गई, यहाँ पे कोई भी ऐसा घर इसको नहीं मिला। But some beloved one had died in it. हर घर में जो है, जिस घर में भी गई, किसी न किसी में जो है कोई ना कोई किसी का प्यारा मरा हुआ था, ठीक है। ऐसा कोई भी घर इसको नहीं मिला जिसमें कोई ना मरा हो। Kisa Gotami became weary and hopeless. Weary होता है थका हुआ। किसा गोतामी थक जाती है एंड होपलेस हो जाती है और ना उम्मीद हो जाती है, उम्मीद खो देती है। And sat down at the wayside, और रास्ते के किनारे, वे साइड जिस रास्ते से गुजर रही थी, ठीक है, जिस जो रास्ता होता है उसके साइड में बैठ जाती। Watching the lights of the city, और देखना शुरू कर देती है सिटी की जो लाइट्स होती है, ठीक है। जब आप, आप कहीं पे रुक जाते हो, बैठ, बैठ जाते हो, तो सामने जो नज़ारा होता है आप उसको ऑब्जर्व करने शुरू कर देते हो। इसी तरह जब किस्सा गोतामी थक गई तो रास्ते में बैठ गई एंड सामने जो है सिटी थी तो उसकी जो लाइट्स थी तो उसको ऑब्जर्व करना इसने शुरू कर दिया। ऑटोमेटिकली आदमी की अटेंशन जाती है उस side. As they flickered up, जैसे ही वो लाइटें जलती है, एंड वे आर एक्सटिंग्विश्ड अगेन, उसके बाद वो लाइटें फिर से बंद हो जाती है। जली लाइटें सिटी की एंड then लाइटें फिर बंद हो गई। At last the darkness of the night reigned everywhere. और फाइनली क्या होता है कि अंधेरा पूरी का पूरी जो है पूरे सिटी में अंधेरा छा जाता है, हर जगह पे अंधेरा होता है। And she considered the fate of man, और यहाँ से इसको खुद ही समझ आती है वो इंसान की तकदीर को, इंसान की किस्मत को इस चीज़ के साथ कंपेयर करती है। That their lives flicker up and are extinguished again, कि जिस तरह से लोग हैं इन लाइटों की तरह उनकी जिंदगियां भी जो है इसी तरह चमकती है, वो जिंदा होते हैं, एंड आर एक्सटिंग्विश्ड अगेन, और फिर बुझ जाते हैं, और इस तरह से आदमियों की भी जो है फिर बाद में डेथ हो जाती है। And she thought to herself, and यहाँ पे किस्सा गोतामी को खुद ही ये ख्याल आता है, how selfish am I in my grief. Selfish होता है खुद गर्ज, खुद गर्ज होता है सेल्फ सेंट्रिक, ऐसा पर्सन जो अपने बारे में सोचता हो। ग्रीफ का मतलब होता है दुख। मैं कितने ही खुद गर्ज हूं अपने दुख को लेकर। Death is common to all, मौत जो है ये सबके लिए है, सबके लिए कॉमन है, सबके लिए बराबर है। Yet in this valley of desolation, लेकिन जो है मौत जो है सबके लिए कॉमन है, लेकिन इसके बावजूद भी ये जो वैली है, मतलब कि तन्हाई की जो वैली है, डिसोलेशन का मतलब है तन्हाई, अकेलापन, ये जो तन्हाई की वैली है इसके अंदर there is a path that leads him to mortality, यहाँ पे एक रास्ता है, हो सकता है जिससे आप इमॉर्टल हो हो जाएंगे, इमॉर्टल आप होते हैं। इमॉर्टल का मतलब होता है कभी ना मरने वाला, कभी भी ना मरने वाले पर्सन को, कभी ना मरने वाले पर्सन को हम कहते हैं इमॉर्टल। एंड दूसरा होता है मॉर्टल। मॉर्टल होता है मरने वाला, ठीक है ना, कोई भी ऐसी चीज जिसको मौत हो, मौत आनी हो तो हम उसको मॉर्टल करके रेफर करते हैं, जिसको कभी ना मौत आए हम उसको इमॉर्टल करके रेफर करते हैं, ठीक है। There is a path that leads him to immortality, यहाँ पे एक रास्ता है जिसकी वजह से जो है आदमी इमॉर्टल हो सकता है। Who has surrendered all selfishness, वो जो अपनी सभी खुदगर्जियां छोड़ दे तो वो वाला आदमी जो है अमर हो सकता है। जब आप अपनी खुदगर्जियां छोड़ देंगे तो लोगों की हेल्प करोगे, करोगे, लोगों के बेनिफिट के लिए काम करोगे, ठीक है ना, तो दिन आप ता क़यामत तक जो है इमॉर्टल हो जाओगे, जिंदा रहोगे। इसमें भी एक्चुअल में आदमी जिंदा नहीं रहेगा, बल्कि उसके जो कर्म हैं, जो उसने काम किए हैं, वो उसके जो है इमॉर्टल हो जाते हैं, हमेशा के लिए वो जिंदा रहते हैं। एंड यहाँ पे हमारा जो है दूसरा पार्ट, पहले पार्ट के अंदर हमने बुद्धा के बारे में देखा, दूसरे दूसरा जो हमारे चैप्टर का पार्ट है, ठीक है, हालांकि इसमें लिखा नहीं है पार्ट वन या पार्ट टू, जस्ट मैं अंडरस्टैंडिंग के लिए बोल रहा हूँ। दूसरा जो हमने इसके अंदर जो आ, हमने टर्न दिया, इसके अंदर हमने किसा गौतमी की स्टोरी देखी कि किस तरह उसके बच्चे की डेथ हो गई थी एंड किस तरह से लेटर ऑन उसको ये चीज़ अंडरस्टैंड हुई कि मौत सब के लिए है एंड ये इक्वल है। एंड नाउ उसके बाद क्या है, आखिर हमें कहाँ ले जाएगा, अब देखते हैं। दी बुद्धा सैड, एंड नाउ जहाँ पे जिस sermon की इसने पैराग्राफ, पहले पैराग्राफ में ही बात की कि इस आ, आगे जो है जहाँ पे बनारस में जो इसने sermon डिलीवर किया है वो वाला sermon इसने यहाँ पे लिखा हुआ है, तो वो वाला sermon अब यहाँ पे आगे इसने बोला है। ये जो अल्फाज हैं, मैंने कहा जब ऐसा कोटेशन मार्क्स होती हैं इसका मतलब ये किसी ने कहे हैं एंड ये बुद्धा ने कहे हैं और वैसी की वैसी ही यहाँ पे चैप्टर में आथर ने डाल दिए हैं। दी बुद्धा सैड, बुद्धा ने कहा, the life of mortals in this world. Mortals क्या होता है? मॉर्टल्स मैंने अभी कहा, मॉर्टल्स होता है कोई भी ऐसी चीज जिसको मौत आनी हो, मौत आनी मतलब डेफिनेट हो, इस आनी आनी है, उसको हम मॉर्टल कहते हैं। जनरली आप देखेंगे वर्ल्ड का असूल है कि जितने भी लिविंग बीइंग्स हैं, जितनी भी जानदार चीजें हैं, उनको मौत आती है, ठीक है ना, तो हम सभी जानदारों को मॉर्टल्स कहेंगे। The life of mortals in this world is troubled. Troubled का मतलब है परेशानी, परेशानियों से जूझ रही कि जितने भी मॉर्टल्स हैं इस दुनिया के अंदर, उनकी जो ज़िंदगी होती है इस दुनिया के अंदर वो परेशानी भरी होती है। एंड ब्रीफ, और जो ज़िंदगी होती है मॉर्टल्स की वो कम होती है, बहुत मुख्तसर होती है। किसी का लाइफ स्पेन 20 साल होगा, किसी का 50, किसी का 80, किसी का 90। कुछ स्पीशीज़ होती हैं जिनका 100 प्लस भी होता है ट्रीज वगैरह का। बट जो है इंसानों का जनरली जो है आप देखेंगे 100, 120, ठीक है ना, आजकल इतना जो है लाइफ स्पेन जाता है। तो जो जो है ब्रीफ है, मुख्तसर एक टाइम होता है मॉर्टल्स की ज़िंदगी का। एंड कंबाइंड विद पेन, और जो मॉर्टल्स होते हैं उनकी ज़िंदगियां जो हैं दर्द से भरी होती है, ठीक है। For there is not any means by which, यहाँ पे कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जिससे those that have been born can avoid dying, वो जो पैदा हुए हैं, जो पैदा हो गए हैं, वो अपनी मौत को रोक सके, अपनी मौत को अवॉइड कर सके, अपनी मौत को टाल सके। यहाँ पे कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जिससे जो लोग पैदा हुए हैं वो अपनी मौत को टाल सके। After reaching old age there is death, जब बूढ़ा हो जाता है कोई भी शख्स, कोई भी चीज़, कोई भी मॉर्टल बूढ़ा जब हो जाता है तो दिन उसकी मौत आनी तय होती है, तब मौत आती है। Of such a nature are living beings, जो लिविंग बींग्स हैं, जानदार चीज़ें जो हैं वो इस नेचर की हैं, जब वो एज हो जाती है उनकी तो दिन उनको मौत आ जाती है। एंड आगे जो है बुद्धा ये एक्चुअल में तकरीर कर रहा है, लोगों को समझा रहा है। एंड आगे बुद्धा क्या कहता है, एग्जाम्पल देता है फ्रूट की, ठीक है ना, और बर्तनों की एग्जाम्पल दे के लोगों को समझाता है। क्या कहता है, as ripe fruits are early in danger of falling, जैसा कि एक पका हुआ, राइप का मतलब होता है जो जिस तरह से कोई फल हो, चाहे वो आपका सेब हो, नाशपाती हो, कोई भी फल हो, जब वो पक जाता है दिन कभी भी उस पर खतरा मंडराता रहता है कि वो कभी भी गिर जाएगा। जब फल पक गया तो फल कभी भी गिर सकता है। As ripe fruits are early in danger of falling, जिस तरह के जब फ्रूट पक जाता है कोई भी, तब उस पर जो है खतरा बढ़ जाता है गिरने का। So mortals when born are always in danger of death, इसी तरह से जो मॉर्टल्स होते हैं, ठीक है ना, वो चीज़ें जिनको मरना है, जब वो पैदा होते हैं, पैदा होते ही उनके लिए ये डेंजर शुरू हो जाता है किसका, मौत का, ठीक है। हमें समझाता है जहाँ पे जिस तरह से एक फ्रूट पक जाता है एंड then उसका गिरना तय होता है, वो कभी भी गिर सकता है। इस तरह से जब भी कोई जानदार चीज़ पैदा हो गई देन उसकी मौत कभी भी आ सकती है, तो मौत का खतरा उसको कभी भी रहता है। As all earthen vessels made by the potter end in being broken, जैसा कि हमें आगे बताता है बुद्धा ने आगे तकरीर में कहा कि जैसे कि मिट्टी के अर्थन होता है, मिट्टी के जो बर्तन होते हैं उनको कौन बनाता है, मिट्टी के बर्तन जो पोटर बनाता है, पोटर होता है कुम्हार, जो मिट्टी के बर्तन बनाता है हम उसको पोटर कहते हैं। तो पोटर जो मिट्टी के बर्तन बनाता है, आखिरकार उनका क्या नतीजा निकलता है? एंड इन बीइंग ब्रोकन, आखिरकार जितने भी बर्तन आज तक बने होंगे दुनिया में, आखिरकार वो टूटते ही हैं। मिट्टी के बर्तन जितने भी बनते हैं वो आखिरकार फाइनली टूट जाते हैं। So is the life of mortal, इसी तरह जो है मॉर्टल्स की ज़िंदगी है, उनकी भी जो है कभी भी मौत जो है, जिस तरह से बर्तन जो होते हैं मिट्टी के वो भी टूट जाते हैं फाइनली, इस तरह से जो जानदार चीज़ें होती है फाइनली उनकी मौत आती है। बोथ यंग एंड अडल्ट, चाहे नौजवान हो चाहे एडल्ट हो, both those who are fools and those who are wise, चाहे कोई बेवकूफ़ लोग हों चाहे दाना लोग हों, all fall into the power of death, सभी की जो है मौत आती है। All are subject to death, और सबको मौत आनी है। Of those who overcome by death, वो ऑफ दोज वो उन वो लोग जो ओवरकम बाय डेथ, जो मौत से बाहर आ जाते हैं, डिपार्ट फ्रॉम लाइफ, जिंदगी से जुदा हो जाते हैं। वो लोग जिनको मौत आ जाती है, जिंदगी उनकी जो है चली जाती है, मतलब जिंदगी उनकी अलग हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। A father के not save his son, एक बाप जो है वो अपने बच्चे को नहीं बचा सकता। नार किन्समैन देयर रिलेशंस, ना ही अगर कोई साथ में कोई दोस्त वगैरह होंगे, कोई रिलेटिव्स होंगे, वो भी अपने किसी दूसरे साथी को कोई भी नहीं बचा सकता। जब मौत आ गई तो वो जिंदगी से जुदा कर देती है। डिपार्ट का मतलब है जुदा कर देती। Mark while relatives are looking on and lamenting deeply, ये चीज़ हमें बताता है आगे कि ध्यान से देखिए कि जब के जो रिश्तेदार होते हैं वो बहुत जो है गहरे तरीके से लेमेंट करते हैं। लेमेंट का मतलब है ताज़ियत करना, जब कोई जो है गम में रोना या किसी के गम में शरीक होना, आवाजारी करना, जब किसी का कोई मर जाता है तो रिलेटिव्स या दोस्त भी उसके साथ में रोते हैं, तो सब लेमेंट करते हैं, ठीक है ना, दुख में रोते हैं। One by one mortals are carried off, लेकिन एक एक करके जो जानदार चीज़ें होती हैं, जो मॉर्टल्स होते हैं, वो चले जाते हैं, मर जाती हैं, वो चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। Like an ox that is led to the slaughter, एक बैल की तरह जिसको ज़बह करने के लिए, स्लॉटर काटने के लिए कसाई घर में या लिया जाता है, ठीक है, या उसको मारा जाता है। So the world is afflicted with death and decay. So इसलिए ये जो दुनिया है ये डेथ से और डिके से, ख़त्म होने से भरी पड़ी है। डिके का मतलब है जब आपकी बॉडी जो है मर जाते हुए आप, तो आपको अगर ज़मीन में डालेंगे तो वहीं पे डिकम्पोज हो जाती है, क्रीमेट करेंगे तो तब भी फाइनली डिकम्पोज हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। तो ये जो दुनिया है इसके अंदर डेथ भी है और डिके भी है। या फिर आदमी की जो एज जो है, एज के साथ बूढ़ा हो जाता है, तो that's also decay. Therefore the wise do not grieve, इसलिए जो धना लोग होते हैं, अक्लमंद लोग होते हैं, वो दुख, दुखी नहीं होते जब कोई मर जाता है। Knowing the terms of the world, क्योंकि वो दुनिया के असूल जानते हैं कि यहाँ पे सबको मरना होता है। तो यहाँ पे इस पेज पे हमने जो है हमारा ये थर्ड पार्ट है एक्चुअल में, पहले जो है चैप्टर के पहले हिस्से में हमने देखा गौतम बुद्धा के बारे में हमें आथर ने बताया, फिर किस्सा गौतमी के बारे में हमें बताया। देन यहाँ पे आगे डायरेक्ट जो है आथर ने जो बनारस के अंदर पहला सरमन बुद्धा ने डिलीवर किया था वो वाला, वो वाली तकरीर हमें यहाँ पे सुना रहा है, आथर ने हमें यहाँ पे लिखी हुई है, जिसके अंदर हमने देखा कि बुद्धा अपनी तकरीर को स्टार्ट करते हुए कहता है कि दुनिया के अंदर जितने भी जीवित लोग हैं जिनको मरना है वो परेशानियों से जूझ रहे हैं, उनका लाइफस्टाइल कम है एंड वो दुख दर्द से भरे हुए हैं। ठीक है, जहाँ पे कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जिससे वो अपनी मौत को बचा सकते हैं। ठीक है, जब आदमी ओल्ड एज में हो जाता है तो तब उसको मौत आनी अनिवार्य है, जो कि हर जानदार चीज़ को आती है। जैसा कि एक फ्रूट जब पक जाता है उस पर खतरा मंडराता है, वो कभी भी गिर जाएगा। इसी तरह से मॉर्टल्स जो हैं जब वो पैदा हो जाते हैं तो तब उन पे मौत का खतरा इसी तरह से रहता है। जैसा कि आप देखें जितने भी अर्थन वेसल्स होते हैं, कुम्हार जब उनको बनाता है तो फाइनली वो टूट जाते हैं। इसी तरह से जो मॉर्टल्स होते हैं फाइनली उनकी ज़िंदगियां भी ख़त्म हो जाती हैं, चाहे जवान हो, अडल्ट हो, बेवकूफ़ हो, धना हो, ठीक है ना, सबको मौत आनी अनिवार्य होती है। ठीक है, जब कभी किसी की मौत आती है तो ज़िंदगी उससे छीन ली जाती है। एक बाप अपने बेटे को बचा नहीं सकता, ना ही कोई रिश्तेदार रिलेटिव्स किसी रिलेशनशिप को रोक सकता है। ठीक है ना, जबकि जो रिश्तेदार होते हैं, रिलेटिव्स होते हैं, जब कोई मरता है तो वो बहुत गहरी तरीके से उसको लेमेंट करते हैं, रोते हैं उसके पीछे, ठीक है ना। लेकिन एक एक करके जो है जितने भी जो जीवित चीज़ें होती हैं उनको मरना होता है। जिस तरह से एक आक्स जो है उसको ज़बह किया जाता है। ठीक है, सो ये दुनिया जो है ये भरी पड़ी है डेथ से और डिके से। एंड जो धना लोग होते हैं वो दुख नहीं करते, वो सदमा नहीं करते, क्योंकि वो दुनिया के असूल जो हैं वो जानते हैं। Not from weeping nor from grieving will anyone obtain peace of mind. जहाँ पे हमें बताता है आगे बुद्धा ने अपनी तकरीर में कहा, ना ही रोने से, वीपिंग का मतलब है रोना, ना ही सदमा करने से, दुखी होने से, दुखी होने से will anyone obtain peace of mind, कि किसी को भी जो है मन का सुकून नहीं आता, ना ही रोने से और ना ही दुख करने से आज तक किसी को भी जो है मन का सुकून नहीं आ सकता। ऑन द कंट्रेरी, बावजूद इसके होता क्या है, his pain will be greater and his body will suffer, कि वो जो शख्स होता है जो रो रहा होता है या जो दुख में होता है, सदमे में होता है, बरक्स उसके क्या होता है कि उसके, उसके माइंड को सुकून नहीं आता, बल्कि होता क्या है कि उसका जो दर्द होता है, उसका जो पेन होता है वो और बढ़ जाता है और उसका जो जिस्म होता है फर्दर सफ़र करता है। He will make himself sick and pale, और वो शख्स जो किसी मरने वाले के पीछे रो रहा होता है वो खुद बीमार हो जाता है एंड मुरझा जाता है।
Yet the dead are not saved by his lamentation, लेकिन जो मर गया जो शख्स वो बचाया नहीं जा सकता इसकी आवागजारी से, इसके सदमे से, इसके रोने धोने से वो नहीं बच सकता, उसको नहीं सेव किया जा सकता, वो मर गया तो मर गया। He who seeks peace should draw out the arrow of lamentation. वो जो चाहते हैं कि उनको पीस रखे, ठीक है, उनको मेंटल पीस रखे, ठीक है, उनको क्या करना चाहिए, उनको ये जो सदमा है जो आप लेमेंट करते हैं जब कोई मर जाता है तो उसके पीछे दुख में जो रोते हैं, इस लिमिटेशन के लिए एक लाइन ड्रा करनी चाहिए कि हाँ किस हद तक लिमिट है, एंड उसके बाद आपको समझना चाहिए कि रोने से कोई वापस नहीं आएगा क्योंकि ये वर्ल्ड का असूल है। एंड कंप्लेंट एंड ग्रीफ, कि आपको जो है एक एरो ड्रा करने की ज़रूरत है जहाँ पे जहाँ पे आप जो है चीज़ों को कंप्लेंट ना करें या फिर ज़्यादा दुख में दुखी ना रहें जब कभी कोई मर जाता है। He who has drawn out the arrow and has become composed, and वो जिन्होंने एक एरो ड्रा कर लिया है, एक लाइन ड्रा कर ली है कि मुझे जो है किसी के दुख में इस लाइन के बियॉन्ड नहीं जाना है, ठीक है ना, एंड हैज़ बिकम कंपोज्ड, और जो है इसके साथ जो है वैसे ही उसको मानते हैं, will obtain peace of mind, automatically उनके उनका दिमाग जो है उसमें पीस आ जाता है, अमन आ जाता है जब वो इस बात को समझ जाता है, जो मान लेता है मेंटली इस बात को कि हाँ ये गोल्डन रूल है, मौत सबको आनी है। He who has overcome all sorrow, वो जो सभी दुखों से बाहर आ जाता है, will become free from sorrow, वो सभी दुखों से बाहर निकल जाएगा, एंड बी ब्लेस्ड, और इस तरह से वो जो है सलामत रहेगा, मतलब अपनी ज़िंदगी को एक पीसफुल तरीके से जी पाएगा। यहाँ पे पहले जो है यहाँ पे आथर ने जो है जो पहला सरमन डिलीवर किया है, इसमें बुद्धा ने रेशनलिटी पे जोर दिया है कि जब किसी की डेथ हो जाती है तो हमें एक बेसिक जो चीज़ है इसको अंडरस्टैंड करना चाहिए कि जब कोई गया तो वो वापस नहीं आता। जब हमें ये चीज़ अंडरस्टैंड हो जाएगी तो इससे हमारे माइंड का पीस जो है आ जाता है। एंड सेम चीज़ें जो होती हैं जब आपका कोई लॉस होता है, कभी किसी का एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं होता, ठीक है ना, तो आपके दुखी होने से कभी एग्ज़ाम वापस नहीं आ सकता। This is something you have to understand, ठीक है ना। या फिर आप बार बार ट्राई कर रहे, बार बार ट्राई कर रहे, बट फाइनली आपके सभी जो है काफ़ी एज होगी, आपका नीट नहीं निकल रहा, आपका कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हो रहा, इट डजेंट मीन कि आपको सुसाइड कर देना है, ठीक है। देन आपको समझना है कि इट्स पार्ट ऑफ लाइफ, ठीक है ना, पूरी लाइफ तो नहीं है, जो पार्ट ऑफ लाइफ है, जो चीज़ चली गई, जो टाइम चला गया, it will never be coming back, ठीक है ना। आपको एक रेशनल हो के सोचना है ताकि इसी से जो है आपका मेंटल पीस जो है बना रहेगा, आप फेयर डिसीजंस अपनी ज़िंदगी में ले पाएंगे और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ पाएंगे बिना किसी दिक्कत और परेशानी के साथ लिए। इसके साथ ही हमारा चैप्टर यहाँ पे एंड होगा। विल रिक्वेस्ट हेयर, जो अभी तक हमारे साथ जुड़े हुए, मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि इसके बाद जो है इसके क्वेश्चंस जो हैं, आंसर्स हैं, जो इसका ग्रामर सेक्शंस है, जो पोएम है इस चैप्टर की, उसको हम आगे आने वाली वीडियोस में जो है डिस्कस करेंगे। एंड एक स्पेसिफिक प्ले लिस्ट है हमारी जिसके अंदर हम अपने चैनल पे इसमें डालते हैं, तो आप फर्स्ट फ्लाइट की प्ले लिस्ट पे जाकर चैप्टर को या दूसरी वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। Will be meeting again, till then enjoy.